सुप्रात प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो में कक्षा-4 के हिंदी की पाठ्यपुस्तक से पाठ-2 टपका के बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। पहला प्रश्न है, पाठ टपका में धनिया कौन है? और इसके लिए विकल्प हैं कुम्हार, धोबी, दर्जी, किसान। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ख, धोबी। धनिया कौन है? धोबी। पाठ टपका में धनिया कहाँ रहता था? और प्रश्न 2 के विकल्प है गांव में, शहर में, बस्ती में, जंगल में। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ग, बस्ती में। प्रश्न नंबर 3, टपके का क्या अर्थ है? विकल्प है हवा का झोंका, पानी की बूंद, एक जानवर, एक पक्षी। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ख, पानी की बूंद। टपके का क्या अर्थ है? पानी की बूंद। प्रश्न नंबर 4, गति बनाना शब्द का सही अर्थ क्या है? इसके लिए विकल्प है गति बढ़ाना, दुर्दशा करना, दिशा बदलना, तेज भगाना। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प घ, तेज भगाना। प्रश्न नंबर 5 है, कुम्हार ने किस जानवर को अपना जानवर समझकर सवारी की? और इसके लिए विकल्प है बंदर, गधा, शेर, हाथी। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ग, शेर। प्रश्न 6, धोबी की पत्नी को धोबिन कहते हैं तो कुम्हार की पत्नी को क्या कहेंगे? धोबी की पत्नी को धोबिन और कुम्हार की पत्नी को क्या कहेंगे? इसके लिए विकल्प है कुम्हारी, कुम्हारिन, कुम्हारनी और कुम्हाराइन। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ख, कुम्हारिन। प्रश्न नंबर 7, धोबी को टपके का डर था। उसे डर था कि उसके धुले कपड़े खराब होंगे, उसके बर्तन खराब होंगे, उसकी झोपड़ी खराब होगी, उसके बिस्तर खराब होंगे। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उसके धुले कपड़े खराब होंगे। विकल्प क हमारा सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर 8, पाठ टपका में आए शब्द बरखा का सही अर्थ इनमें से क्या होगा? और इसके लिए विकल्प है टपका, धनिया की पत्नी का नाम, वर्षा या बरसात, कुम्हार की पत्नी का नाम। इसका सही आंसर होगा वर्षा, बरसात। बरखा का सही अर्थ होता है वर्षा या बरसात।
प्रश्न नंबर नौ, शेर किससे डर के भाग रहा था? इसके लिए विकल्प हैं बंदर, कुम्हार, धोबी, Tapka. इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प घ, Tapka. प्रश्न नंबर दस, घटाटोप अंधेरा होना का सही अर्थ क्या है? इसके लिए विकल्प है बादल होना, बरसात होना, घनघोर अंधेरा, बिजली चमकना। इस प्रश्न का सही अर्थ होगा, सही आंसर होगा विकल्प ग, घनघोर अंधेरा। प्रश्न नंबर ग्यारह, हाथ को हाथ न सूझना का क्या अर्थ है? और इसके लिए विकल्प है ताली न बजा पाना, हाथ बंधे होना, घनघोर अंधेरा होना, हाथ न दिखना। इस प्रश्न का सही अर्थ होगा विकल्प ग, घनघोर अंधेरा होना। हाथ को हाथ न सूझना मतलब घनघोर अंधेरा होना। प्रश्न नंबर बारह, शेर की सवारी किसने की? विकल्प है बंदर, कुम्हार, धोबी, Tapka. इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ख, कुम्हार। प्रश्न नंबर तेरह, कुम्हार का गधा कैसा था? और इसके लिए विकल्प है मोटा, तगड़ा, मरियल, जवान। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ग, मरियल। प्रश्न नंबर चौदह, बिजली की तरह दौड़ना का क्या अर्थ है? विकल्प है उछल उछल कर दौड़ना, रुक रुक कर चलना, बहुत तेज दौड़ना, बिजली की रोशनी में दौड़ना। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ग, बहुत तेज दौड़ना। पाठ Tapka में कुम्हार ने शेर से अपनी जान कैसे बचाई? विकल्प हैं कूदकर, शेर को मारकर, बरगद की दाढ़ी पकड़कर, शोर मचाकर। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ग, बरगद की दाढ़ी पकड़कर। प्रश्न नंबर सोलह, कुम्हार ने देखा कि वह गधे पर नहीं शेर पर बैठा है तो उसके होश उड़ गए। इसमें होश उड़ गए का क्या अर्थ है? और इसके लिए विकल्प हैं बीमार हो जाना, बाल उड़ गए, नीचे गिरना, सुध बुध खोना। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प घ, सुध बुध खोना।
प्रश्न नंबर सत्रह, शेर की हालत देखकर बंदर ने कहा, मामा मामा क्या बात है? प्रश्न यह है कि जब शेर मामा था तो भांजा कौन था? और इसके लिए विकल्प हैं बिल्ली, गधा, बंदर, Tapka. इसका सही उत्तर होगा विकल्प ग, बंदर। प्रश्न अठारह, नानी याद आना का क्या अर्थ है? इसके लिए विकल्प हैं बुरा बनना, संकट में पड़ना, सिर दर्द होना, चक्कर आना। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ख, संकट में पड़ना। प्रश्न उन्नीस, बरगद के वृक्ष के फल क्या कहलाते हैं? और विकल्प हैं बेर, बरमट, परमल, झुरमुट। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ख, बरमट। बंदर की पूंछ को किसने पकड़ लिया था? विकल्प हैं शेर ने, धोबी ने, कुम्हार ने, टपके ने। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा कुम्हार ने, विकल्प ग। प्रश्न नंबर इक्कीस, पाठ Tapka में बंदर ने Tapka को क्या नाम दिया? विकल्प हैं बरगद का भूत, उड़ियन खटोला, भयंकर बला, पूंछ उखाड़। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प घ, पूंछ उखाड़। प्रश्न बाईस, पाठ Tapka में शेर जंगल का राजा होते हुए भी किससे डरता है? विकल्प हैं धोबी से, Tapka से, बंदर से, कुम्हार से। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ख, Tapka से। प्रश्न नंबर तेईस, पाठ Tapka में आए शब्द पिछवाड़ा का क्या अर्थ है? और इसके लिए विकल्प हैं बरामदा, घर का आंगन, घर का पीछे का भाग, घर के आगे। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ग, घर का पीछे का भाग। प्रश्न नंबर चौबीस, शेर ने गहरी सांस ली। नीचे दिए गए शब्दों में से वह शब्द बताओ जिसके साथ गहरी शब्द का प्रयोग हो सकता है। और इसके लिए विकल्प हैं दोस्ती, पहाड़ी, हवा, बारिश। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प क, दोस्ती। गहरी दोस्ती, गहरी सांस, गहरी दोस्ती।